हेलो एवरीवन, तो चलिए भाई साहब बढ़ते हैं फाइनली हमारे चैप्टर की तरफ में, जिसका नाम क्या है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, जो कि 1872 का है, राइट। सर नाम पे थोड़ा सा गौर फरमाइएगा और इसको ना थोड़ा इंटरप्रीट करने की कोशिश कीजिएगा। और मैक्सिमम केसेस में ये ध्यान रखिएगा भाई साहब कि जहां पे भी आप लॉ के बारे में बात करते हो ना, तो मैक्सिमम चीजें जो आपकी रहती है वो आपको वहीं पे ही यानी कि नाम को पढ़ के ही समझ में आ जाती है। यहाँ पे नाम क्या दिया हुआ है सर, बोले नाम दिया हुआ है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, जो कि 1872 का है। मतलब सब बोले ये एक ऐसा एक्ट, एक्ट का मतलब क्या होता है, अगर मैं हिंदी में नाम देना चाहूं तो आप इसको कानून भी बोल सकते हैं, और इंग्लिश में एक और नाम अगर आप देना चाहें ना तो आप इसको नाम दे सकते हैं स्टेट्यूट। ये ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सर जिस चीज को आपने हिंदी में कानून बोला उस चीज को आप इंग्लिश में क्या बोल सकते हैं, स्टेट्यूट भी बोल सकते हैं। यानी कि अगर आप चाहें तो इसको जनरली, सॉरी स्पेसिफिकली आप इसको एक्ट बोल दीजिए, और जनरली अगर आप कहना चाहें तो इसी चीज को आप नाम क्या दे सकते हैं, स्टेट्यूट। स्टेट्यूट का मतलब क्या होता है सर, स्टेट्यूट का मतलब होता है कानून। लेकिन किस चीज से जुड़ा हुआ कानून सर, कॉन्ट्रैक्ट से जुड़ा हुआ कानून। किससे जुड़ा हुआ भाई साहब, कॉन्ट्रैक्ट से जुड़ा हुआ कानून। मतलब अगर मान लीजिए हमारे कंट्री के अंदर दो या दो से ज्यादा लोग आपस में किसी भी टाइप का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते होंगे तो ऐसे केस में बहुत लाजमी है कि आज के कलयुग के हिसाब से लोगों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको लेके काफी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है। हो सकता है कि जो वादा किया था जिसे निभाना चाहिए था उसको सामने वाले ने निभाया ही नहीं, निभाने से बाद में आगे चल के क्या हो गया, मुकर गया। तो ऐसे केस में यहां पे अगर देखा जाए तो सामने वाले इंसान का जिसने कि अपना टाइम निकाला और इस बंदे के साथ में कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बनाया, उसके साथ में हो सकता है प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाए, यानी कि उसका टाइम जो है वो भी वेस्ट हो जाए, पैसा जो है वो भी वेस्ट हो जाए और एनर्जी जो है वो भी वेस्ट हो जाए, राइट। ये काम सामने वाला बंदा कभी भी चाहेगा नहीं, इसलिए उसने क्या उसने क्या कहा, यार मैं ये चाहता हूं कि अपना जो भी चीज रहेगा ना वो बोले लॉ के हिसाब से रहे, ताकि कल को जाके अगर किसी ने उस कॉन्ट्रैक्ट को निभाया नहीं तो क्या हो सके, हमें लीगल रेमेडी, मतलब लॉ के हिसाब से कोई ना कोई सॉल्यूशन वगैरह जो है वो बोले अपने को सिंपली मिल सके। गॉट the point. और उसी चीज के बारे में बात करता है आपका ये वाला एक्ट जिसका नाम क्या है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। सर कब का है, 1872 का। इसका मतलब क्या हुआ, जिस टाइम पे हमारे कंट्री में ब्रिटिश लोगों का राज हुआ करता था उस टाइम पे ये उस टाइम से ये एक्ट जो है वो बोले हमारे साथ में चला आ रहा है। अंडरस्टूड the point. से क्या क्या चीजों की बात करें इस एक्ट के हिसाब से, तो बहुत ध्यान से देखिएगा भाई साहब। सबसे पहली बात ये कि यहां आपको मिलेगा कि कोई ना कोई इंसान होगा, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये एक इंसान है और ऐसा ही, सॉरी, ऐसा ही आपको अगेन सॉरी, हम्म, हाँ ये रहा, ऐसा ही हो सकता है कि एक और बंदा जो है वो भी आपको यहां पे मिले और ये दोनों के बीच में कोई एक पर्टिकुलर चीज को लेके कोई भी, कोई भी ट्रांजैक्शन को लेके हो सकता है कोई बंदा यहां पे अपनी कार बेचना चाहता होगा या किसी और का घर खरीदना चाहता होगा या कोई सर्विस को प्रोवाइड करना चाहता होगा या किसी भी टाइप का कुछ भी ट्रांजैक्शन करने के बारे में सोच रहा होगा। Got the point? जब आप कॉन्ट्रैक्ट करने के बारे में बात करते हैं तो कम से कम दो पार्टीज का होना जो होगा ये यहां पे जरूरी होगा। Got the point? और ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जब आप करने की बात करते हैं तो सबसे पहला क्या होना जरूरी भाई साहब? सबले एक ऑफर जो है ना वो होना जरूरी है। कोई एक बंदा होगा जो किसी दूसरे इंसान को, अपने आप को ऑफर नहीं दिया जा सकता, ये ध्यान रखिएगा। क्या करना पड़ेगा? किसी दूसरे इंसान को ही ऑफर जो है वो आपको देना पड़ेगा। Got the point? And sir जिसको ये ऑफर दिया जा रहा है उस बंदे का क्या करना जरूरी होगा भाई साहब? बोले एक्सेप्ट जो है वो करना भी जरूरी होगा। यानी कि there should be some offer plus there should be some acceptance also. ये दोनों चीजें, ये दोनों चीजें अगर आपकी अवेलेबल रहती हैं तो ध्यान दीजिएगा ऐसे केस में आपका क्या बन जाएगा, एक एग्रीमेंट जो है ना वो बन जाएगा। क्या बन जाएगा भाई साहब? एग्रीमेंट बन जाएगा। सर एग्रीमेंट करने का मतलब क्या हो गया? कोई चीज पे एग्री करना भाई साहब। किसी एक चीज के ऊपर अगर आप एग्री कर रहे होंगे तो उसे क्या कह दिया जाएगा? एग्रीमेंट बोल दिया जाएगा। अगर हिंदी में यही वाली चीज मैं आपको बोलना चाहूं तो क्या मैं इसको एकमत होना बोल सकता हूं क्या? अगर मैं हिंदी में ये वाली चीज को बोलना चाहूं तो क्या मैं कह सकता हूं कि आप एकमत होने की बात कर रहे हो? यस और नो? बोले बिल्कुल सही बात है सर, राइट। तो ये ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहली बात, अगर आप चाहते हैं कि दो पार्टीज के बीच में आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो तो क्या होना जरूरी होगा? सबसे पहले तो बोले आपका ऑफर जो है वो होना जरूरी होगा, और दूसरा जो होगा एक्सेप्टेंस, जिसको आपने ऑफर दिया है उस बंदे का आपका ऑफर को एक्सेप्ट करना जो होगा वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होगा। Is this point clear? बोले ठीक है सब बात समझ में आ गई। लेकिन ध्यान से सुनिएगा कि सर सिर्फ ऑफर और एक्सेप्टेंस हो जाता है तो क्या उसको एग्रीमेंट बोल दिया जाएगा? बोले आंसर is yes. लेकिन क्या उसको कॉन्ट्रैक्ट भी कह दिया जाएगा क्या? Answer is no sir. Sir क्यों ऐसा? ऐसा इसलिए क्योंकि जो एग्रीमेंट यहां पे बनाया गया है उस एग्रीमेंट का लीगली इनफोर्सेबल होना भी जरूरी है। क्या होना जरूरी भाई साहब? लीगली इनफोर्सेबल होना जरूरी है। सर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह होता है कि अगर आपने जो वादा यहां पे किया है दो लोगों ने आपस में जो काइंड ऑफ एक एग्रीमेंट किया है, अगर आपने उस एग्रीमेंट को नहीं निभाया मतलब कि आपने कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ दिया, तो ऐसे केस में क्या होगा, जिस बंदे के अगेंस्ट में प्रॉमिस को नहीं निभाया गया उसे एग्रीव्ड पार्टी कहा जाएगा, और वो बंदे के पास में इस बात का अधिकार होगा कि वो कोर्ट में जा सकता है और कोर्ट में जाके आपके अगेंस्ट में केस कर सकता है कि इस बंदे की वजह से मुझे मेरा नुकसान हो चुका है और मुझे मेरे नुकसान की भरपाई जो है वो बोले आप करवा के दे दीजिए। गॉट द पॉइंट? तो ये ध्यान रखिएगा, अगर आपका जो एग्रीमेंट है वो लीगली इन्फोर्सेबल बाय लॉ बन जाता है तभी जाके वो चीज क्या बन पाएगी, वो बोले आपकी कॉन्ट्रैक्ट बन पाएगी। ये समझ में आया? तो इसके हिसाब से एक सवाल आता है कि सर क्या मैं हर एक एग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट होना बोल दूं क्या? आंसर इज नो सर। क्यों? क्योंकि जो एग्रीमेंट लीगली इन्फोर्सेबल नहीं होगा, लॉ के हिसाब से इन्फोर्सेबल नहीं होगा, वो कभी भी आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा। जो एग्रीमेंट लॉ के हिसाब से इन्फोर्सेबल नहीं होगा वो कभी भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा। लेकिन एक बात बताओ, क्या मैं ये कह सकता हूं कि जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो क्या होंगे, एग्रीमेंट होंगे? आंसर इज यस सर। क्यों? क्योंकि जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट बन रहा होगा उसमें पहले ऑफर भी दिया गया होगा और साथ में एक्सेप्टेंस जो है वो भी किया गया होगा। ये समझ में आया भाई साहब? बोले ठीक है। यहां पे गौर फरमाइएगा, सबसे पहले यहां पे हम बात करते हैं डिटेल में अच्छे तरीके से किस चीज के बारे में, सब बोले ऑफर के बारे में। सर जब आप ऑफर देने की बात करो तो यहां पे भी वापस से आपकी दो पार्टीज जो हैं वो रहने वाली है, जिसमें कि एक पार्टी जो आपकी होगी वो दूसरे पार्टी को ऑफर देगा, राइट। जो बंदा ऑफर दे रहा होगा उसे आप ऑफरर का नाम देंगे, या फिर अगर दूसरा नाम आप देना चाहें तो आप इसको प्रपोजर का नाम भी दे सकते हैं। और जिस बंदे को ऑफर दिया जा रहा होगा इसको आप ऑफरी, क्या नाम देंगे भाई साहब, ऑफरी, और या फिर आप इसको प्रपोजी, क्या नाम दे सकते हैं भाई साहब, प्रपोजी नाम जो है वो आप दे सकते हैं। ये समझ में आया क्या? ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमने क्या बोला, सबसे पहला अगर टर्म यहां पे यूज किया जाए तो टर्म क्या रहेगा कि यहां पे ऑफर होना जरूरी है। जो एक पार्टी, मान लीजिए आपने पार्टी का नाम यहां पे दे दिया मिस्टर ए, एक पार्टी जो है वो बोले दूसरे पार्टी को देगा, दूसरे पार्टी का नाम यहां पे आपने क्या बताया, मिस्टर बी। तो जब आपका एक पार्टी दूसरे को ऑफर देता है उसके बाद में आगे चल के क्या होगा कि ये वाला जो बंदा है इसके ऑफर को एक्सेप्ट करेगा। गॉट द पॉइंट? और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, अगर ये बंदा इसके ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है तो ये बंदा यहां पर जो कि कल तक क्या था, ऑफरी था, ये बंदा यहां पर क्या बन जाएगा सर, ये बंदा यहां पर एक्सेप्टर बन जाएगा। और जिसके अगेंस्ट में ऑफर को एक्सेप्ट किया गया है ये बंदा बोले यहां पे क्या बन जाएगा, एक्सेप्टी बन जाएगा।
और बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई साहब कि ये काम होने के बाद, मतलब ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस हो जाने के बाद, जो चीज कल तक सिर्फ ऑफर कहलाती थी वही चीज यहां पे क्या बन जाएगी? सब बोले ये चीज बन जाएगी प्रॉमिस। क्या बन जाएगी ये चीज? ये चीज बोले प्रॉमिस बन जाएगी, और या फिर आप इसको नाम दे सकते हैं क्या? एग्रीमेंट। सर प्रॉमिस का मतलब एग्रीमेंट होता है और एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? प्रॉमिस होता है। ये समझ में आया? एंड सर जिस बंदे ने ये प्रॉमिस किया था, आप इस बंदे को यहां पे नाम दे सकते हैं क्या? प्रॉमिसर। क्या नाम देंगे भाई साहब? प्रॉमिसर। और जिसको ये प्रॉमिस किया गया है वो क्या बन जाएगा? प्रॉमिसी बन जाएगा। सर ये बहुत सारा कचरा जो है एक साथ में आप यहाँ पे बता रहे हो सर, मतलब समझ में नहीं आया। वापस से ध्यान से सुनिएगा, स्टेप बाय स्टेप जो है इस चीज को ध्यान रखिएगा। सबसे पहले हमने यहाँ पे स्टेप कौन सा लिया? ऑफर वाला, रेड वाला जो पूरी कहानी यहाँ पे हो रही थी आपका क्या था? ऑफर था। और सिर्फ वहीं तक की बात अगर की जाए ना, तो ऐसे केस में क्या बोला, जिस बंदे ने ऑफर दिया होगा वो ऑफरर कहलाएगा, जिस बंदे को ऑफर दिया गया है वो ऑफर ही कहलाएगा। लेकिन कब तक? जब तक कि सामने वाला बंदा उस चीज को क्या करने, क्या नहीं कर लेता, एक्सेप्ट नहीं कर लेता। गॉट द पॉइंट? और जैसे ही सामने वाले बंदे ने उस ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया होगा, एक्सेप्ट करने वाला जो बंदा रहेगा वो बोले यहां पे एक्सेप्टर बन जाएगा। जिसने एक्सेप्ट किया है will be called as acceptor, और जिसके अगेंस्ट में उसको एक्सेप्ट किया गया है will become what? Acceptee. और ध्यान से भाई साहब, जब आपका ऑफर सेकंड पॉइंट यहां पे आप आ जाता है क्या? एक्सेप्ट करना। जब आपका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया गया है उसके बाद में जो चीज आपकी है वो क्या बन जाएगी? प्रॉमिस, या फिर आप इसको नाम क्या दे सकते हैं? एग्रीमेंट। और जिस बंदे ने, जिस बंदे ने ये ऑफर दिया था अब वो यहां पे क्या बन जाएगा? प्रॉमिसर। और सामने वाला बंदा जो है वो क्या बन जाएगा? प्रॉमिसी। ये समझ में आया क्या भाई साहब? यहां पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है कि आप कब तक के पॉइंट के बारे में बात कर रहे हो। क्या आप सिर्फ तब तक की बात करो जब सामने वाले ने ऑफर दिया था लेकिन सामने वाले बंदे ने उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया? अगर वहां तक की बात कर रहे हो तो सिनेरियो अलग रहेगा, लेकिन उसके आगे अगर आप बढ़ गए हो तो सिनेरियो क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा, राइट। एक बार नोट्स में से देखते हैं ये चीज को कि यहां पे क्या कहता है कि सर सबसे पहली बात तो ये कि अगर मैं बात करूं अबाउट द टर्म एग्रीमेंट, तो सर ये जो एग्रीमेंट नाम का टर्म है ना, इसको बोले डिफाइन किया गया section number two clause number E के अंदर। अगर सेक्शन आपको याद होता है तो कर लीजिएगा, अगर नहीं होता है तो दिमाग पे बर्डन मत लीजिएगा कि अरे यार मेरे को तो याद ही नहीं हुआ, मैं एग्जाम में फेल हो जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। गॉट द पॉइंट? लेकिन ध्यान से सुनिएगा क्या कहता है सब बोले एवरी प्रॉमिस या फिर सेट ऑफ प्रोमिसेस, मतलब जरूरी नहीं है कि आपने एक ही प्रॉमिस किया होगा, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आपने सीरीज ऑफ प्रोमिसेस किए होंगे।
फॉर एग्जाम्पल आपने कहा कि अगर तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ तो सबसे पहले तो मैं तुम्हें गर्लफ्रेंड बनने का गिफ्ट जो है वो दूंगा, फिर उसके बाद में वैलेंटाइंस डे आएगा उसका गिफ्ट जो है वो मैं तुमको दूंगा, फिर उसके बाद में तुम्हारा बर्थडे आएगा मैं उसका गिफ्ट जो है वो तुमको दूंगा, फिर उसके बाद में हमारी एनिवर्सरी आएगी उसका जो गिफ्ट है वो मैं तुमको दूंगा। और मैं बोले सीरीज ऑफ एक्शन से हमेशा तुमको क्या रखने वाला हूं, खुश रखने वाला हूं। गॉट द पॉइंट? क्या कर दिया आपने? सेट ऑफ प्रॉमिस। एक प्रॉमिस नहीं किया भाई साहब, आपने क्या कर दिया, सेट ऑफ प्रोमिसेस जो है वो वहां पे आपने किया, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर मैं एग्रीमेंट की बात करूं तो हर एक प्रॉमिस या फिर set of promises which form consideration for each other. ये ध्यान से सुनिएगा, यहां पे बंदे ने कहा कि मैं तुमको गिफ्ट पे गिफ्ट दूंगा, लेकिन बदले में तुमसे भी क्या चाहिए कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ। ये समझ में आया? तो यहां पे क्या हो गया, मैं जो चीज उसके लिए कर रहा हूं वो कंसिडरेशन हो गया उसके लिए, और वो मेरी गर्लफ्रेंड बनने वाली है, ये क्या हो गया, कंसिडरेशन हो गया मेरे लिए। गॉट द पॉइंट? थोड़ा सा अनप्रोफेशनल एग्जाम है, एग्जाम्पल है, लेकिन समझने में मस्त रहेगा। Got it? चलिए भाई साहब, उसे क्या कहा जाएगा, उसे कहा जाएगा एग्रीमेंट। ऐसा कहता है section number two clause number E. Agreement कहां पे डिफाइन किया गया है? Section number two clause number E में। ठीक है साहब। नाउ इसी चीज को अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बोलने जाऊं तो एग्रीमेंट का ही मतलब हो सकता है क्या, प्रॉमिस, राइट? जो कि क्या करता है, it is created when a person makes an offer to the another person, और दूसरा बंदा जो, बंदा जो वो क्या करता है, एक्सेप्ट कर लेता है। ये ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने सिर्फ ऑफर दिया था बट सामने वाले ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया तो क्या एग्रीमेंट बनेगा? Answer is no. तो क्या प्रॉमिस बनेगा? Answer is no. ये ध्यान से, अगर आपने सामने वाले बंदे को ऑफर दिया लेकिन उस बंदे ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया है तो क्या दो पार्टीज के बीच में उसे प्रॉमिस कहा जाएगा क्या? आंसर इज नो सर, उसे प्रॉमिस नहीं कहा जाएगा। ये समझ में आया? बोले ठीक है sir. Next point, it is clear that from the above definition that an agreement is created by exchange of promises by the parties. यानी कि दोनों पार्टीज जो है वो एक दूसरे को क्या करेंगी, एक प्रॉमिस जो है वो करने वाली। और सर इसके हिसाब से क्या मैं एक बात और बोल सकता हूं कि कोई चीज के लिए अगर ये बंदा प्रॉमिसर है तो ये वाला जो बंदा है वो भी किसी ना किसी चीज के लिए प्रॉमिसर होगा, ये प्रॉमिसर होगा, और ये वाला जो बंदा है ये यहां पे क्या रहेगा सर, ये प्रॉमिस ही रहेगा कोई ना कोई चीज के लिए। और सर जो प्रॉमिस आपने इस बंदे के लिए किया है तो सामने वाले बंदे के लिए वो चीज भी यहां पे कंसिडरेशन बन जाएगी, और जो प्रॉमिस आपने इस बंदे के लिए किया होगा वो चीज इसके लिए क्या बन जाएगा भाई साहब, कंसिडरेशन जो है वो बन जाएगा।
एक बंदे का प्रॉमिस दूसरे के लिए कंसिडरेशन और इसका प्रॉमिस पहले वाले के लिए क्या बन जाएगा? कंसिडरेशन बन जाएगा। ये समझ में आया? बोले ठीक है सर, लेट्स मूव अहेड, बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। But what is promise sir? A proposal when accepted, जो प्रपोजल दिया गया था, जो ऑफर दिया गया था, एक बार अगर वो एक्सेप्ट हो जाता है तो वो क्या बन जाएगा? प्रॉमिस बन जाएगा। ठीक है साहब। Thus, it is clear that agreement is created when one person proposes to another and other person accepts it, irrespective of the fact that it is enforceable by law or not. अगर वो enforceable by law होता है तो आपका जो एग्रीमेंट होगा वो आगे चल के क्या बन जाएगा? कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। लेकिन अगर वो enforceable by law नहीं है तो कम से कम एग्रीमेंट तो बनेगा। मतलब सीधी सीधी बात है भाई साहब, आपका जो एग्रीमेंट है that is what? Offer plus acceptance. अगर ऑफर और एक्सेप्टेंस को ऐड कर दिया जाए तो आपका बन जाएगा क्या? Agreement. Got the point? Sir ये ध्यान से, प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस की बात अगर की जाए, जो बंदा प्रपोजल दे रहा होगा उसे ऑफरर भी कहा जा सकता है और या फिर प्रपोजर भी कहा जा सकता है। जिसको आपने ये प्रपोजल दिया है उसको आप ऑफरी भी बोल सकते हैं और या फिर दूसरा नाम मैंने आपको क्या बताया था? Proposee. Got the point? So for example, for example इसने इससे कहा कि क्या तुम मेरा घर परचेज करोगे? इसने इससे कहा will you buy my car, क्या तुम मेरी कार जो है वो परचेज करोगे? अपनी कोई चीज बेचने के बारे में भी ऑफर हो सकता है, या फिर on the other hand will you sell me your computer, मैं तुम्हारी चीज को खरीदना चाहता हूं, इसका भी ऑफर आप दे सकते हो। ठीक है। और will you work from me for me, मतलब, मतलब यहां पे ये बहुत ध्यान से देखिएगा भाई साहब, अगर यहां पे देखोगे तो ऑफरर जो है वो सेलर बनना चाहता है ये वाले एग्जाम्पल में। Same thing for this example also. ये वाले में अगर आप देखोगे तो जो ऑफरर है वो बायर बनना चाहता है कि मैं आपसे कुछ खरीदना चाहता हूं। और अगर ये वाले एग्जाम्पल में देखोगे तो जो ऑफरर आपका होगा वो क्या बनना चाहता है, एम्प्लॉयर बनना चाहता है। मैं चाहता हूं कि क्या तुम मेरे लिए यहाँ पे काम करोगे, क्या तुम मेरे यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट करोगे, क्या तुम मुझे सर्विस प्रोवाइड करोगे, वगैरह वगैरह वगैरह। Got the point? यहां पे अगर अपन प्रपोजल को थोड़ा और डेप्थ में अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें तो ध्यान से देखिएगा कि सर प्रपोजल और ऑफर अगर इस चीज के बारे में बात की जाए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। सब बोले सबसे पहली बात ये चीज को डिफाइन किया गया section number 2 clause number A के अंदर। कहां पे डिफाइन किया गया? Section number 2 clause number A जो है वो बात करता है द वर्ड ऑफर के बारे में। और क्या कहता है वैसा? The term proposal has been defined in the Indian Contract Act as when one person signifies. Signifies का मतलब क्या होता है? बताना, ठीक है, या फिर सिग्नल देना, ये समझ में आया? मैं बता रहा हूं आपको, मैं ये आपको बता रहा हूं, वेरी मच इंपॉर्टेंट, ठीक है। टू अनदर, इसका मतलब क्या हुआ? ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप मिरर के सामने खुद से ही बातें कर रहे हो और आप ये कहो कि मैं अपने आप को ही ऑफर दे रहा हूं। क्या एक बंदा अपने आप को ही ऑफर दे सकता है क्या? डेफिनेशन से समझ में आ रहा है? नहीं सर, अपने आप को ऑफर नहीं दे सकता। आप ऑफर किसको दोगे? आप ऑफर हमेशा अगले को दोगे। पहली बात तो ये कि ऑफर दूसरे को देना होगा। दूसरी बात ये, आपने सिर्फ इमेजिन कर लिया कि मैं उसको ऑफर दूंगा, क्या उसको ऑफर कहा जाएगा? Answer is no. क्या करना पड़ेगा? ये चीज सामने वाले को बतानी पड़ेगी, ये चीज सामने वाले को सिग्निफाई करनी पड़ेगी। ये दोनों पॉइंट ध्यान रखिएगा भाई साहब, गॉट it? ठीक है। तीसरा पॉइंट, क्या चीज मेरी बोले इच्छा है कुछ तो भी करने की, और या फिर abstain from doing anything. Sir abstain करने का मतलब क्या होता है? एब्सटेन करने का मतलब होता है कुछ नहीं करना। एब्सटेन मतलब कुछ करने से रोकना या कुछ नहीं करना। मतलब आपका जो ऑफर है, ये पॉइंट से समझ में आता है कि आपका जो ऑफर है ये पॉजिटिव भी हो सकता है और जो आपका ऑफर होगा वो नेगेटिव भी हो सकता है, राइट। मैं आपको ऑफर देता हूं कि प्लीज आप ये वाला काम मत कीजिए, अगर आप ये वाला काम नहीं करेंगे तो ऐसे केस में मैं आपको कैश जो है वो देने को तैयार हूं। Are you getting the point? मतलब कहीं पे शायद आप एक घर कंस्ट्रक्ट करने की बात कर रहे थे जिसकी वजह से हो सकता है कि मेरे यहां जो मेरी बिल्डिंग होगी वो पूरी ब्लॉक हो जाएगी। मैंने आपसे कहा कि अगर आप यहां पे घर कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उसके लिए आपका कितना खर्चा आएगा? बोले इतना खर्चा आएगा। यहां पे बोले मैं आपको एक काम करता हूं, 1 करोड़ रुपए पे करता हूं कि आप प्लीज ये वाले घर को मत बनाइए, ठीक है। या फिर, या फिर एक और चीज मैं आपको बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल आपने शायद एक मूवी देखी होगी, काफी, अ, मतलब कब की बात है, 2021 की ही बात। 2021 में एक मूवी आई थी अर्जुन कपूर की, हालांकि एक्टर बहुत अच्छा नहीं है। मूवी का नाम क्या है? सरदार का घर, ऐसा कुछ तो भी मूवी का नाम है, जिसमें पाकिस्तान के लाहौर में एक घर रहता है, ठीक है, जो बोले पार्टीशन के पहले बनाया गया था, और उस घर से, उस घर से एक, अ, अर्जुन कपूर जो है उसकी दादी की यादें जो हैं वो बोले जुड़ी हुई थी, राइट। तो बोले मैं वो घर उठा के इंडिया में लेके आ जाता हूं, लाहौर से उठा के अमृतसर में लेके आ जाता हूं, ठीक है। बोले बंदा जाता है लाहौर, वहां जाके जैसे ही देखता है कि बस वो घर को तोड़ने वाले होते हैं, घर को क्या करने वाले होते हैं, तोड़ने वाले होते हैं। बंदा क्या बोलता है, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है प्लीज ये घर को तोड़िए मत, लगे तो मेरे से आप पैसा ले लीजिए। Got the point. Offer क्या दिया, अगर आप ये घर को नहीं तोड़ते हैं मैं आपको 2 लाख रुपए देने को तैयार हूं। ये समझ में आया भाई साहब? Is this point clear? बोले ठीक है सर। ध्यान से देखिएगा, to abstain from doing anything with a view to obtain the assent of that other to such act और एब्सिस्टेंस।
मुझे क्या चाहिए? मुझे सामने वाले बंदे का एसेंट जो है वो भी चाहिए। He is said to make a proposal. भाई साहब बहुत ध्यान से वापस से सुनिएगा, यहां पे क्या कहता है कि सर सामने वाला बंदा यानी कि एक बंदा किसी दूसरे बंदे को क्या कर रहा है? सिग्निफाई कर रहा है। क्या चीज जरूरी है? सिग्निफाई करना जरूरी है, दो लोगों का होना जरूरी है। गॉट द पॉइंट? क्या सिग्निफाई करना है कि कुछ तो करना है या फिर abstain from doing anything, right. और यहां पे ध्यान से, यहां पे जो भी मैं आपसे बोल रहा हूं मुझे उसके बदले में आपका क्या चाहिए? कंसेंट चाहिए। अगर मैं सिर्फ अपने व्यूज आपके सामने रख रहा हूं ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको ऑफर दे रहा हूं। ये समझ में आया? अगर मैं सिर्फ अपने व्यूज आपके सामने रख रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको क्या कर रहा हूं, ऑफर दे रहा हूं। मैं ऑफर कब दे रहा हूं? जब मुझे आपसे उस चीज का एसेंट यानी कि कंसेंट जो है वो चाहिए। ये समझ में आया? बोले ठीक है साहब। He is said to make a proposal. अब ये प्रोफेशनली अपन ने समझ लिया जो मैंने आपको मूवी का एग्जांपल दिया, लेकिन एकदम अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा अनप्रोफेशनल वाला एग्जांपल जो है वो अपन यहां पे लेके चलते हैं। सर मान लीजिए एक बंदा है जिसका नाम क्या है? निब्बा, और मान लीजिए एक बंदी है जिसका नाम क्या है? निब्बी। निब्बा और निब्बी, गॉट द पॉइंट. निब्बा जो है वो बोले निब्बी से बेइंतहा मोहब्बत करता है। क्या करता है? बेइंतहा मोहब्बत करता है। तो निब्बे ने क्या किया? निब्बी को प्रपोजल दिया। निब्बे ने निब्बी को प्रपोजल दिया, निब्बी को ऑफर दिया। क्या ऑफर दिया? कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी? Will you marry me, right. या फिर, या फिर निब्बे को पता चला निब्बी के बारे में कि वो किसी और से शादी करने वाली। निब्बे ने उसको कहा कि अगर तुम किसी और से शादी नहीं करती हो और मुझसे शादी कर लेती हो, यहां पे ध्यान से दोनों चीजें आ गई, नेगेटिव भी आ गया पॉजिटिव भी आ गया। अगर तुम किसी और से शादी नहीं करती हो और मुझसे शादी करती हो तो बोले मेरे यहां पे एक प्रॉपर्टी है, मेरे पापा की, मेरे दादा की, मेरे परदादा की, एज द केस में भी, ये प्रॉपर्टी बोले मैं तुम्हारे नाम करने को तैयार हूं। ये समझ में आया? प्रपोजल हो गया भाई साहब ये, यस और नो? बोले हाँ सर, एकदम सीधा सीधा, गॉट इट। तो इसे कहा जाएगा प्रपोजल, जहां पे सामने वाली हां बोले या ना बोले वो बाद की बात है, लेकिन मैं क्या चाहता हूं? मैं चाहता हूं कि तुम उस चीज के लिए क्या बोल दो, हां बोल दो। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ अपने मन की इच्छा तुम्हारे सामने रख रहा हूं तो क्या उसको प्रपोजल कहा जाएगा? Answer is no sir. अगर निब्बे ने निब्बी से कहा कि मैं बस सोच रहा था, हालांकि मेरा ऐसा कुछ मूड नहीं है, बोले मैं सोच रहा था कि तुम्हारी और मेरी जोड़ी जो है ना वो बोले बहुत अच्छी जमी होती, लेकिन मेरा बोले शादी वादी करने का कोई मूड है नहीं बोले। Are you getting the point? तो क्या इसको प्रपोजल बोलूं क्या? बिल्कुल भी नहीं सर। इसका मतलब थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। सर जो बंदा यहां प्रपोजल देगा उसे प्रपोजर कहा जाएगा या फिर उसको ऑफरर कहा जाएगा। जिसको प्रपोजल दिया जाएगा आप उसको ऑफरी या फिर प्रपोजी भी बोल सकते हैं। लेकिन अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट भाई साहब कि जैसे ही एक्सेप्टेंस हो गया, ये ध्यान रखिएगा, आपने जब निब्बी को प्रपोजल दिया, जब तक के उस प्रपोजल का एक्सेप्टेंस नहीं होता है तब तक कहानी कुछ और, और जैसे ही एक्सेप्टेंस हो गया निब्बी ने कहा आई हाय इसी का तो बोले मैं इंतजार कर रही थी, राइट। तो अब ये ध्यान से सुनिए, the person making the proposer will be called as promiser. अब बोले वादा किया तूने, मुकरना नहीं इस चीज से। किसने कहा? निब्बी ने कहा। किसको कहा? निब्बे से कहा, राइट, ठीक है। The person accepting the proposal will be called as promisee और he can also be called as what? Acceptor. आप उसको एक्सेप्टर भी बोल सकते हैं। गॉट इट, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान से बेसिक फीचर्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो सर अ वैलिड प्रपोजल, मतलब आपने सही में सामने वाले को प्रपोजल दिया है, ये कब माना जाएगा? जब सबसे पहली बात there should be two parties. क्या आप अपने आप को ही प्रपोजल दे सकते हो क्या? नहीं सर, ये फालतू वाहियात वाली बात है, इसका कोई सेंस बनता नहीं है, ठीक है। चलिए, at least two parties should be there. कितनी पार्टीज होनी चाहिए? कम से कम दो पार्टीज का होना जरूरी है, जिसमें ऑफर देने वाला ऑफरर कहलाएगा और ऑफर जिसको दिया गया है वो ऑफर ही कहलाएगा। समझ में आया? ठीक है सर। दूसरी बात, अ प्रपोजल में बी पॉजिटिव और मे बी नेगेटिव, मतलब टू do something और abstain from doing something. Got the point? तीसरा point sir, proposal must be made to obtain assent. Sir मैं सीरियस हूं, मतलब ध्यान से, हाँ, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मैं जस्ट अपने मन की बात बोल रहा हूं, मुझे आपका एसेंट नहीं चाहिए, मुझे आपका कंसेंट नहीं चाहिए, अपन है बोले सख्त लौंडे। गॉट द पॉइंट? अगर सख्ती वाली बात आप यहां पे कर रहे हो, जस्ट आप अपने मन का विचार वहां पे रख रहे होंगे, तो ऐसे केस में उसको ऑफर नहीं बोला जाएगा। अगर मैं चाहता हूं कि आप उसके ऊपर हां में जवाब दो तो ही उसको ऑफर बोला जाएगा। अब हां में जवाब दोगे या नहीं दोगे वो सेकेंडरी चीज है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट मेरे मन में क्या चल रहा है मैं उसकी बात कर रहा हूं। अंडरस्टूड द पॉइंट? ठीक है साहब। अगला point sir, proposal must be made with an intention to create some relation. मतलब मैं आपको प्रपोजल दे रहा हूं क्योंकि मैं कुछ रिलेशन क्रिएट करने के लिए तैयार हूं, रेडी हूं उस चीज के लिए, ठीक है। And sir it must be signified और कम्युनिकेटेड। सामने वाले बंदे को उसका कम्युनिकेशन जो है वो होना जरूरी है। अगर आपने कोई बात अपने मन में रखी है, निब्बा ने अपने मन में ये बात रखी हुई है, यार शादी करूंगा तो निब्बे से करूंगा, अदरवाइज नहीं करूंगा, राइट। दो हफ्ते के बाद में आपको पता चला कि निब्बी की शादी एक्चुअल में हो रही है किसी और के साथ में, आपने जाकर उसको बोला ये बेवफा, देखो शर्म नहीं है, तू किसी और से शादी कर रही है। मेरे मन में तो ये चल रहा था कि मैं तो उससे शादी करने वाला हूं। निब्बी कहते हो भाई साहब आपने कब बोला मेरे को ये वाली चीज?
Did you signify about it कि तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? बोले नहीं, सिग्निफाई तो नहीं कर पाया। बोले मैं मन में, मन की बात थी, मन में ही रह गई। तो भाई साहब अगर तुम्हारे मन की बात मन में ही रह गई तो कुछ टाइम के बाद में आप मेरे बच्चों के मामा बनने वाले हो, आ जाइएगा बोले राखी बंधवाने के लिए। ये समझ में आया? तो क्या होना जरूरी भाई साहब? कम्युनिकेशन जो है वो होना जरूरी होगा। यही बात को एक बार वापस से रिवाइज कर लेते हैं। सर यहां जो चीज अपन क्लास में पढ़ेंगे ना तो वो क्लास में ही आपकी रिवाइज हो जाएगी, आपको वापस से घर पे पढ़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, वापस से एक बार अच्छे तरीके से सर, जिस बंदे ने दूसरे बंदे को क्या दिया होगा, ऑफर दिया होगा, जिसको कि आप बोले प्रपोजल भी बोल सकते हैं। ऑफर देने वाला जो बंदा होगा उसे ऑफरर कहा जाएगा, जिसको ऑफर दिया गया होगा उसे ऑफरी कहा जाएगा, या फिर आप इसको P R O P O S E R भी कह सकते हैं और इसको आप प्रपोजी भी कह सकते हैं। अंडरस्टूड the point? बोले ठीक है भाई साहब। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा कि ऑफर या फिर प्रपोजल, अगर मैं इसके फीचर्स के बारे में बात करूं, ठीक है, तो क्या बोला गया, there should be two parties. सबसे पहली बात क्या होना चाहिए, दो पार्टीज होनी चाहिए। दूसरी बात, इट शुड बी कम्युनिकेटेड, सामने वाले बंदे को कम्युनिकेटेड होना चाहिए। And it should be to obtain assent from the other party. Got the point? And दूसरी बात, इट कैन बी पॉजिटिव भी हो सकता है और या फिर बोले ये चीज नेगेटिव भी हो सकती है। प्रपोजल जो आपका होगा ये पॉजिटिव वाला भी चलेगा और नेगेटिव वाला भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई। Got it? And there should be intention to create, intention to create legal relation. ठीक है, लीगल रिलेशन जो है वो क्रिएट करने का इंटेंशन जो है वो बोले आपका यहां पे रहना चाहिए। ये समझ में आया क्या भाई साहब? बोले ठीक है सर, ओके। अब यहां पे ध्यान से सुनिएगा, अगला पॉइंट आता है कि सर ऑफर जो है वो कितने टाइप का आपका हो सकता है। सब बोले डिपेंड करता है कौन से पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे होंगे, अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मैं मोड के बेसिस पे बात करूं, अगर मैं नेचर के बेसिस पे बात करूं, और अगर मैं ऑफरी के बेसिस पे बात करूं, मतलब कि किसको ऑफर दिया जा रहा है, तो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से आपका जो ऑफर रहेगा, आपका जो प्रपोजल होगा वो अलग अलग हो सकता है। सर कैसे? सबसे पहला होता है एक्सप्रेस किया हुआ ऑफ, एक्सप्रेस कर दिया भाई साहब, या तो आपने मुंह से बोल के बता दिया होगा और या तो बोले आपने लिखित में दिया होगा। ये समझ में आया? अगर स्पोकन वर्ड्स आपके थे, एक्सप्रेस वाला था, अगर आपने सामने वाले को व्हाट्सएप कर दिया लिखित या फिर मेल किया आपने सर, इलेक्ट्रॉनिक, राइट। पुराने वाला जमाना हुआ करता था कि बोले खून से मैं चिट्ठी लिख रहा हूं, इसे खत मत समझना, प्यार का दरिया है मेरा, आ, क्या बोलेंगे उस चीज को, ये love letter, got the point. लेकिन आज का जमाना बोले व्हाट्सएप किया जा रहा है, स्नैपचैट भेजा जा रहा है, राइट, या फिर बोले इंस्टाग्राम की स्टोरी में मीम के अंदर बोले मैं तुमको टैग कर रहा हूं, समझ जाना कि यही मेरा क्या है, एक्सप्रेशन है बोले। Are you getting the point? तो then से सबसे पहली बात क्या एक्सप्रेस हो सकता है जिसमें कि या तो बोले क्या रहेंगे, स्पोकन वर्ड्स रहेंगे भाई साहब, मुंह से बोला, मुंह से, राइट, ओरल, राइट, या फिर दूसरा सब बोले रिटर्न भी हो सकता है अगर मैं एक्सप्रेस की बात करूं। और दूसरा सर, दूसरा रहेगा इंप्लाइड वाला ऑफर जिसमें कि by the conduct of parties, ठीक है, जो आपकी दोनों पार्टीज हैं या फिर कोई भी एक पार्टी, उसके कंडक्ट से समझ में आ रहा है कि सामने वाला क्या कर रहा है, ऑफर दे रहा है। फॉर एग्जांपल सब बोले हंसी तो फंसी, क्या हंसी तो फंसी, that is also kind kind of an offer बोले। Are you getting the point? Imply किया जा सकता है, माना जा सकता है। इंप्लाई करने का मतलब क्या हो गया, माने, माना जाना। सामने वाले ने कंडक्ट कुछ इस तरीके से किया जिससे यह माना जा सकता है कि सामने वाला क्या कर रहा है, ऑफर दे रहा है भाई साहब। ये समझ में आया? बोले ठीक है। अगला पॉइंट ध्यान से सुनिएगा। सब बोले क्रॉस वाला ऑफर, क्रॉस ऑफर मतलब, मतलब ये कि दो लोग थे, एक का नाम ए, एक का नाम बी, या फिर एक का नाम निब्बा, दूसरे का नाम निब्बी। गॉट द पॉइंट? सब बोले ए ने भी बी को ऑफर दिया और उसी टाइम पे, सॉरी बी को ऑफर दिया और उसी टाइम पे बी ने भी ए को ऑफर दिया। कई बार होता है ना, आपने मूवीज में देखा होगा, एक लड़का है जो कि लड़के से बेइंतहा मोहब्बत करता है, लड़की जो है वो भी लड़के से बेइंतहा मोहब्बत करती है, दोनों एक दूसरे को कुछ कहना चाह रहे हैं लेकिन एक दूसरे से शर्मा रहे हैं, राइट। और फिर एक बार दोनों की मुलाकात होती है, लड़का लड़की से कहता है कि मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं, लड़की लड़के से कहती है कि मैं भी तुमसे कुछ कहना चाहती हूं। लड़का कहता है पहले तुम, लड़की कहती है पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम, राइट। फिर कहते चलो एक काम करते हैं, वन टू थ्री, दोनों बोले एक साथ अपन बोलेंगे। अभी ध्यान से सुनिएगा, क्या दोनों को एक दूसरे के ऑफर के बारे में पता है क्या? बोले नहीं सर, लेकिन दोनों एक दूसरे से एकदम सेम टाइम पे लगभग आइडेंटिकल वाला ऑफर जो है वो देते हैं।
ये समझ में आया? इसने भी कहा कि आ, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूं, उसने भी कहा कि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड जो है वो बनना। अच्छा भाई साहब डिस्क्लेमर सर, इस क्लास के सभी पात्र और घटनाएं जो है वो काल्पनिक हैं, जिनका वास्तविकता से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। जितने भी एग्जाम्पल्स यहां पे लिए जा रहे हैं उनका सिर्फ और सिर्फ सोल एक ही पर्पस है कि एग्जाम्पल आपके दिमाग में ऐसे बैठ जाए कि आज से 50 साल के बाद में भी अगर आप कॉन्ट्रैक्ट के बारे में सोचें तो डाउट नहीं रहना चाहिए कि अच्छा इसका मतलब क्या होता है, राइट। एंड I think कि ये वाला जो फनी एग्जांपल अपन यहां पे लेके चल रहे हैं, इससे ये वाली चीज आपके दिमाग में क्लियर हो जाएगी। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है सर। चलिए, तो क्रॉस ऑफर क्या सर? बोले एक दूसरे के ऑफर के बारे में पता हुए बिना आप सेम ऑफर, आइडेंटिकल वाला जो ऑफर है वो एक दूसरे को अगर दे रहे होंगे उसे नाम दे दिया जाएगा क्या? क्रॉस वाला ऑफर। लेकिन वहीं पे अगर मैं काउंटर ऑफर के बारे में बात, भाई साहब काउंटर वाला ऑफर मतलब, मतलब ये निब्बा ने निब्बी से कहा कि हम तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? निब्बी ने मन में कहा शक्ल देख तेरी है, मेरे से, मेरे से शादी करने के ख्वाब सजा रहा बदतमीज बेशरम आदमी, लेकिन बोले इसके अगर मुंह पे मैं बोल दूंगी ना ये दिल पे ले लेगा, फिर उसके बाद मैं गाना गाते गाना गाते फिरेगा, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम तू देखेगी। ये सब नहीं चाहिए बोले, अपना मेलोडी ड्रामा नहीं चाहिए बोले, राइट। निब्बी ने ये चीज सोची और निब्बी ने निब्बे से कहा कि भैया नहीं, लेकिन तुम लड़के बहुत अच्छे हो, तुम्हें तो कोई भी अच्छी लड़की मिल जाएगी, हैं, लेकिन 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 can we be friends, let's be friends, right. ये ध्यान से, काउंटर ऑफर, सामने वाले ने जो ऑफर दिया था, जिस कंडीशन के साथ में सामने वाले ने ऑफर दिया था, आपने उस ऑफर को ठुकरा दिया और बदले में क्या कर डाला, एक नया ही ऑफर दे डाला। सामने वाला आपके साथ निब्बा निब्बी खेलना चाहता था, आपने उसको फ्रेंड जोन कर दिया। क्या कर दिया आपने उसको? आपने उसको फ्रेंड जोन कर दिया। आपने कहा कि यार ये चीज तो नहीं हो पाएगी, चलो एक काम करते हैं, दोस्त बन जाते हैं, राइट। तो अगर सामने वाले के ऑफर को ठुकरा के आपने उसको दूसरा ऑफर दे दिया होगा, उसे कहा जाएगा क्या? काउंटर ऑफर। या फिर दूसरे वर्ड्स में यह भी कहा जा सकता है कि सामने वाले ने जिस कंडीशन पे आपको ऑफर दिया था, आपने उसकी कंडीशंस को चेंज कर दिया। ऑफर आपने एक्सेप्ट कर लिया लेकिन कंडीशन को चेंज कर। एग्जाम्पल, सामने वाले ने कहा कि हम तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, विल यू मैरी मी? आपने कहा yes I will marry you, but subject to condition कि आप अपनी जितनी भी जायदाद वगैरह है सब बोले मेरे नाम पे कर दो।
<laughs> जितनी भी जायदाद वगैरह है सब बोले मेरे नाम पे अगर आप कर देते हो, आई एक्सेप्ट योर ऑफर। तो ये ध्यान से सुनिएगा, इसको एक्सेप्टेंस ऑफ ऑफर नहीं कहा जाएगा, रादर इसको काउंटर ऑफर कहा जाएगा। मतलब now the ball is in the court of offerer. ध्यान से, सामने वाले ने ऑफर क्या दिया था? सिंपल ये बोला था कि विल यू मैरी मी। लड़के ने क्या कहा कि yes I will marry you but subject to condition. मतलब आपने क्या कर दिया, सामने वाले के ऑफर को एज इट इज एक्सेप्ट नहीं किया, तो इसको एक्सेप्टेंस नहीं बोला जाएगा, इसको क्या कहा जाएगा, इसको काउंटर ऑफर का नाम दिया जाएगा। आपने सामने वाले के ऑफर को क्या कर दिया भाई साहब, काउंटर कर दिया। गॉट द पॉइंट? ठीक है sir. Next point, standing offer. Sir standing offer is kind of what? Kind of continuous offer. इसमें सर, इसमें जो सामने वाला निब्बा है ना, बहुत ज्यादा सीरियस टाइप बंदा है। ऑफर दिया, बोले कि आई लव यू लॉट, शादी करना चाहता हूं, बोले मैं तुमसे। लड़की ने कहा तेरा मुंह देख, चल निकल यहां से। बुरा लगा, तकलीफ हुई, बहुत ज्यादा तकलीफ हुई, लेकिन कोई बात नहीं, प्यार किया है तुमसे ही किया है, जिएंगे तो तुम्हारे लिए, मरेंगे तो तुम्हारे लिए, प्लीज एक्सेप्ट माय ऑफर। बोले आज नहीं कर रही कोई बात नहीं, एक दिन ऐसा आएगा जब तुम्हें इस बात के बारे में पता चलेगा कि हम ही हैं वो जो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत कर सकता है। आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो तरसों, नहीं तो एक साल बाद, नहीं तो दो साल बाद, नहीं तो दो जन्म बाद तुम ऑफर को एक्सेप्ट कर सकते हो। The offer is open for you, the offer is standing for you. कब तक? जब तक कि बोले तुम इसको क्या नहीं कर लेती, एक्सेप्ट नहीं कर ले। स्टैंडिंग ऑफर भाई साहब, कंटिन्यूअस ऑफर है, तब तक है जब तक इसको क्या नहीं कर लिया जाता, सब्सक्राइब। सर जब तक कि ये ऑफर आपका चालू है उसे कहा जाएगा स्टैंडिंग वाला ऑफर या कंटिन्यूइंग वाला ऑफर। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है सर। नेक्स्ट पॉइंट आपका ध्यान दीजिएगा, अगर मैं on the basis of offeree के बारे में बात करूं, एक है आपका स्पेसिफिक ऑफर और दूसरा है आपका general offer. Sir specific offer जिससे बोले आप प्यार करते हैं, जिसके बारे में आप सोचते हैं कि यार शादी करूंगा तो बोले इसी से ही करूंगा, उसी को ही अगर आपने ऑफर दिया होगा तो उसे कहा जाता है क्या, स्पेसिफिक वाला ऑफर। किसको ऑफर दिया गया है क्लियरली आपने बता दिया कि भाई साहब मैं उनको ऑफर दे रहा हूं बोले, राइट। लेकिन वहीं पे जनरल वाला ऑफर, सर कई बार ऐसा जो कि खतरनाक तरीके से सिंगल वाला लड़का होता है, बोले भाई साहब कोई तो पट जाओ, कोई तो पट जाओ, बोले मैं ऑफर दे रहा हूं कि बोले मुझे गर्लफ्रेंड चाहिए और मैं बोले बॉयफ्रेंड बनने को तैयार हूं, मुझे बोले निब्बी की जरूरत है, मैं निब्बा बनने को तैयार, कोई तो शादी कर लो बोले मुझसे। Got the point? This is what general kind of swayamvar.
वो देखा होगा ना आपने शायद राखी का स्वयंवर, राइट, बोले राखी को शादी करनी है। अब इसके लिए इट इज नॉट डिफाइंड कि किसके साथ में शादी करनी है, इट इज ओपन। बोले जो भी मेरी कंडीशंस को मान लेता है उसके साथ में शादी करने को मैं क्या हूँ, तैयार हूँ। बोले ये क्या रहेगा, जनरल ऑफर होगा भाई साहब। जहाँ ऑफर किसी एक बंदे को दिया गया होगा, स्पेसिफिक बंदे को दिया गया होगा, वो स्पेसिफिक ऑफर बन जाएगा। और जहाँ आपका ऑफर जनरली ओपन है हर किसी के लिए, कोई भी आके उस चीज को सब्सक्राइब कर सकता है, तो उसे कहा जाएगा क्या, general offer. Understood the point? बोले ठीक है सर, चलिए इसको एक बार थोड़ा देख लेते हैं यहां से। सर बोले अगर मैं सबसे पहले के बारे में बात करूं on the basis of mode, तो एक आपका हो सकता है एक्सप्रेस वाला जिसमें कि वर्ड्स का यूज किया गया होगा, या तो स्पोकन वाले और या तो फिर लिखित वाले, ठीक है। दूसरा इंप्लाइड, इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है, inferred from the conduct of the parties and the circumstances of the cases. Example मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, ठीक है sir. Next point, on the basis of offeree, एक हो सकता है स्पेसिफिक वाला, जब आप किसी पर्टिकुलर या फिर एज सर्टेन्ड पर्सन को ही ऑफर दे रहे हैं, एक ही बंदे को आपने ऑफर दिया, राइट। अगर उसने मना कर दिया तो बोले बस मेरे को किसी और को ऑफर नहीं देने का है, मुझे उसी को ही ऑफर देना था, उसी के साथ में मेरे को ये वाला काम जो है वो करना था, ठीक है। जनरल वाला offer, offer made to the public at large, ये ध्यान रखिएगा भाई साहब, पब्लिक एट लार्ज मतलब कोई भी आ सकता है, पूरे वर्ल्ड को ये ऑफर है, कोई भी आ सकता है, any person have right to accept the offer, उसे कहते हैं क्या, जनरल ऑफर। थोड़ा और इसमें अगर अपन डिस्टिंग्विश करना चाहे तो ध्यान से देखिएगा, ये बोले पर्टिकुलर पर्सन को रहेगा, ये पब्लिक एट लार्ज को रहेगा। एक्सेप्टेंस, जिसको ऑफर दिया गया है सिर्फ वही एक्सेप्ट कर सकता है, और यहां पे जिसको भी whoever had knowledge of it, किसी को भी, कोई भी बंदा जिसको इस बात के बारे में नॉलेज था कि ऐसा कोई ऑफर मार्केट में चल रहा है वो ले सकता है। एग्जाम्पल, कई बार शायद आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा, बिग बाजार का एक बहुत अच्छा ऑफर है, बोले आप हमारे यहाँ पे आ सकते हो, पांच सौ रुपए पे करो, पांच सौ रुपए में आपको ये मिल जाएगा। या फिर बोले पब्लिक ऑफर है, अगर आप एक किलो चीनी हमारे यहाँ से परचेज करते हैं तो एक किलो प्याज आपको फ्री मिलेगा, या पांच किलो प्याज अगर आप खरीदते हैं तो एक किलो चीनी जो है वो आपको फ्री मिलेगी, राइट। ऐसा ऑफर कौन ले सकता है? एनी पर्सन, कोई भी बंदा आ जाओ बोले हमारे ऑफिस में, आ जाओ बोले हमारे आउटलेट में, यहां पे आके आप इसको परचेज कर सकते हो। गॉट द पॉइंट? वो क्या हो जाएगा, जनरल ऑफर आपका कहलाएगा, ठीक है। चलिए next point, mode of acceptance. Sir यहां पे आप एक्सेप्टेंस कैसे करोगे, जैसे आपको बताया गया, गॉट द पॉइंट. यहां स्पेसिफिक पर्सन को बाकायदा बताया गया होगा, डिफाइन किया गया होगा कि आपको इस ऑफर को एक्सेप्ट कैसे करना है। On the other hand general offer जो आपको करने के लिए कहा गया था या जो कंडीशंस आपको बताई गई थी वो कंडीशंस को आपको क्या करनी है, परफॉर्म करनी है। एग्जाम्पल, जब आपसे कहा था कि पांच किलो चीनी खरीदने पे एक किलो प्याज फ्री है, तो आपको क्या करना होगा, पांच किलो चीनी को खरीदनी होगी, तब जाके आपको एक किलो प्याज क्या होगा, फ्री मिलेगा।
Understood the point? क्या सिर्फ और सिर्फ बोलने से वहां पे काम हो जाएगा कि नहीं साहब? आपको चीनी खरीदनी पड़ेगी। जब 5 किलो चीनी आप खरीदोगे, 1 किलो प्याज जो ऑफर में आपको दिया गया था वो आपको वहां पे सिंपली मिल जाएगा। ठीक है sir, next point sir, it continues up to a reasonable time और टिल एक्सेप्टेड और रिवोक्ड। रिवोक्ड का मतलब क्या होता है? ऑफर को खत्म करना। या तो बोले सामने वाले ने ऑफर ने क्या कर दिया, ऑफर बोले अभी रिवोक कर दिया, बस बोले अब मैं ऑफर देना नहीं चाहता, बोले बहुत टाइम मैंने आपको दे दिया, ठीक है। या फिर जब तक सामने वाला एक्सेप्ट नहीं कर लेता, और या फिर up to a reasonable time period, सामने वाले बंदे को कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं, उसने कहा बताती हूँ, कब तक बताती हूँ, बोले 1 साल हो गया, 2 साल हो गए, 10 साल हो गए, 20 साल हो गए, 20 साल हो गए, बताए नहीं। इसका मतलब ये थोड़ी कि तेरे लिए बैठा रहूंगा, बोले गॉट द पॉइंट. तो ऐसे केस में 20 साल के बाद में बंदी आती है, अरे हाँ मैं तुमसे शादी करने तैयार हूँ, बाजू में उसकी बीवी बैठी बोलती है अरे मिलो बोले अपने भतीजों से। गॉट द पॉइंट. चलिए नेक्स्ट पॉइंट, इट कंटिन्यूज. अगर मैं जनरल ऑफर की बात करूं, it continues till it is accepted by any person by performance of the condition और इट इज विड्रॉन. जैसे बिग बाजार ने बोला था कि जो ऑफर है ये इस वीकेंड तक है, शनिवार तक का ये ऑफर है, शनिवार के बाद में ये खत्म हो जाएगा तो बात ही खत्म हो गई। शनिवार तक के लिए आपके पास में टाइम है, आप जाइए, वो कंडीशन को आप पूरा कर दीजिए। जैसे ही आपने वो कंडीशन को पूरा किया होगा, चीज जो है वो आपकी हो जाएगी, राइट। चलिए भाई साहब next point, on the basis of nature, पहला क्रॉस वाला ऑफर, ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आइडेंटिकल ऑफर। निब्बा भी शादी करना चाहता है, निब्बी भी शादी करना चाहती, आइडेंटिकल ऑफर, ठीक है। दोनों एक दूसरे को सिमिलर टर्म्स एंड कंडीशंस पे ऑफर देने की बात कर रहे हैं, without having knowledge of each other's offer. ये सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, दोनों को एक दूसरे के ऑफर के बारे में नॉलेज नहीं है भाई साहब, गॉट द पॉइंट. और वो जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम, और दोनों क्या करते हैं, एक साथ एक दूसरे को ऑफर वहां पे देते हैं, ठीक है। चलिए, are known as a cross offer, they are independent and identical offer of the respective parties. Such offer do not constitute a contract even though both the parties intend to do or not to do the same thing. Only when one party accept the offer of the other party, the contract comes into the existence. दोनों ने ऑफर दे दिया, राइट, लेकिन जब तक के सामने वाला बंदा या दोनों में से कोई भी एक पार्टी यस नहीं बोल देता है, उस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं कर देता है, तब तक के वो चीज क्या नहीं बन पाएगी, कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन पाएगी, ठीक है, डन। दूसरा पॉइंट काउंटर ऑफर, इसमें क्या होता है, सब बोले when an offer is accepted on the terms and conditions other than set out by the offerer, ठीक है, मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस चेंज होगी भाई साहब, यानी कि सामने वाले ने क्या बोला, हाँ मैं तुमसे शादी करने को तैयार हूं, बट सब्जेक्ट टू कंडीशन।
Got the point? उसने अपनी कंडीशन अगर वहां पे डाल दी, it is not an acceptance but a counter offer. A counter offer is in fact not only a rejection of the original offer but also a new offer by the original offeree. यानी कि जो बंदा यहाँ पे ऑफरी बनने वाला था, जो बंदा यहाँ पे एक्सेप्टर बनने वाला था, वो बंदा अब यहाँ पे ऑफरर बन चुका है। उसने आपको ऑफर दे दिया। अब now the ball is in your court. आपको क्या करना होगा? अब बोले आपको इसको एक्सेप्ट करना है या फिर रिजेक्ट करना है, एज the case में भी, ठीक है, डन। अगला standing offer which is available for acceptance और open for acceptance for a period of time. इससे बोले आप कंटिन्यूइंग ऑफर भी बोल सकते हो और या फिर आप इसको ओपन ऑफर का नाम जो है वो भी आप इसको सिंपली दे सकते हो। ये समझ में आया? बोले ठीक है सर। अगला पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट है भाई साहब, ये इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर। कुछ ऐसी भी चीजें आपको मिलेंगी जो लगती है कि शायद ऑफर है, शायद प्रपोजल है, but it is not a proposal. कौन सी चीज है? दो चीजें सर ऐसी। सबसे पहली बात, intention to put a proposal. मतलब ये ध्यान से सुनिएगा, एक लड़का है, एक लड़की के पास में जाता है, जाके कहता है यार मैं ना कुछ तुझे बताना चाहता हूँ, बट पता नहीं मतलब कहूँ कि ना कहूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बोले क्या हुआ, बोलना बोलना बोलना। नहीं यार जाने देना, मतलब क्या क्या बोलूंगा उस चीज के बारे में, let it be, छोड़ना, जाने देना। नहीं नहीं बोलना। बोले क्या हुआ, what happened, बोलो, बोले इस चीज के बारे में क्या कहना चाहते हो तुम, बताओ तो सही। बोले नहीं मैं सोच रहा था कि अगर मैंने तुमको प्रपोज किया तो तू क्या करे। अरे तू मुझे ऑफर दे रहा है? नहीं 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 ऑफर नहीं दे रहा हूं, मैं सोच रहा था, intention, I have the intention although I am not sure about it. क्या इसको ऑफर बोला जाएगा? नहीं साहब, ये तो मैं सिर्फ सोच रहा हूं ना, मैं ऑफर देने का सोच रहा हूं, डजंट मीन कि मैंने ऑफर दे दिया है। Is this point clear? आपने सिर्फ ऑफर देने के बारे में सोचा है तो उसको ऑफर नहीं बोला जाएगा। Intention to give an offer is not an offer until and unless it is given to the other party. ये समझ में आया भाई साहब ध्यान से। The objective of proposal is to get assent of the other party, whereas the intention to put a proposal is merely, merely का मतलब क्या होता है? सिर्फ, ठीक है, merely an expression or a declaration by a person that he intends to offer something in a future. कुछ तो भी बोले मैं ऑफर करने के बारे में सोच रहा हूं, बट एग्जैक्टली वही चीज मैं आपको देने वाला हूं, इस बात की गारंटी नहीं। गॉट the point? बोले ठीक है साहब। Next point, invitation to proposal. ये बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई साहब। कई बार कैसा होता है कि आपको लग रहा है कि सामने वाले ने आपको ऑफर दे दिया, but basically that is not an offer, बल्कि आपको यह बताया जा रहा है कि ये चीज के जरिए आपको इस बात की क्लैरिटी आ जाएगी कि आपको ऑफर क्या देना है।
Invitation to offer. Sir मतलब एग्जांपल मान लीजिए आप किसी रेस्टोरेंट में गए, रेस्टोरेंट में जाके आपने मेन्यू कार्ड को देखा, मेन्यू कार्ड पे लिखा हुआ था कि, अ, भेलपुरी साठ रुपए, सैंडविच नब्बे रुपए, ठीक है, किटकैट शेक 99 रुपीज, ऐसा लिखा हुआ था। तो क्या मैं उस मेन्यू कार्ड को ऑफर बोलूं क्या? Answer is no sir. क्या बोला जाएगा? उस मेन्यू कार्ड को देख के आप ऑफर दोगे, it is invitation to offer. मतलब रेस्टोरेंट वाला आपको इनवाइट कर रहा है कि सर इनमें से चीजें हैं, आप इनको देख के मुझे ऑफर दीजिए, और फिर अगर मैं कहता हूं कि हाँ ठीक है सर मैं आपको ये किटकैट शेक जो है वो प्रोवाइड करने को तैयार हूं, तब वो ऑफर क्या कहलाएगा? एक्सेप्टेड कहलाएगा। ये समझ में आएगा? This is very much important. क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। The objective of proposal is to get the assent of the other party, get the assent of the other party, but the invitation to proposal is made with the intention to receive a proposal from the other. Got the point? The acceptance of the offer creates an agreement, whereas the acceptance of invitation creates a proposal. For example, अगर मान लीजिए कहीं पे कोई प्राइस की लिस्ट दी गई है या फिर कैटलॉग दिया गया या फिर बैंकर्स का कैटलॉग है कि अगर आपने इतने रुपए का एफडी इतने टाइम के लिए जमा करवाया तो बोले आपको इतने रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा, इतने परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। तो जब तक के आप बैंक को इस बात का ऑफर नहीं देते कि बैंक ये पकड़िए मेरा एक लाख रुपए, आप अपने आप पे डिपॉजिट कर लीजिए और मुझे कुछ टाइम के बाद में आप इसका क्या दीजिएगा, इंटरेस्ट दीजिएगा। तो जब तक के बैंक आपका एफडी का ऑफर एक्सेप्ट नहीं करता है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा। बैंक ने आपको इनविटेशन दिया, फिर उसके बाद में आप ऑफर दोगे, फिर उसका एक्सेप्टेंस होगा। गॉट द पॉइंट? ठीक है सर। या फिर रेस्टोरेंट में मेन्यू कार्ड की बात कीजिए, या फिर कोटेशन ऑफ प्राइस की बात कीजिए, या फिर प्रोस्पेक्टस इनवाइटिंग। सर कंपनी वगैरह में जब शेयर्स वगैरह लेना होता है, कंपनी क्या करती है, प्रोस्पेक्टस इश्यू करती है। गॉट द पॉइंट? जिसके बेसिस पे आप क्या करोगे, कंपनी में शेयर एप्लीकेशन दोगे, राइट? तो जो प्रोस्पेक्टस होगा उसे इनविटेशन टू ऑफर कहा जाएगा, और जब आप शेयर का एप्लीकेशन दोगे तो उसे ऑफर कहा जाएगा, और फिर जब कंपनी आपको शेयर्स का अलॉटमेंट करेगी तो उसे एक्सेप्टेंस ऑफ ऑफर कहा जाएगा। गॉट द पॉइंट? बोले ठीक है सर। नेक्स्ट पॉइंट, या फिर time table of a carrier. ठीक है, कोई बस वाला था, उसने कहा कि अगर आपको मुंबई से औरंगाबाद जाना है या फिर मुंबई से आपको पुणे जाना है तो ऐसे केस में हमारी बसेस चलती है शाम को छह बजे, सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे। अब ऑफर आप दीजिए कि आपको कौन से वाली बस में जाना है, कितने बजे आपको यहां से निकलना है। ऑफर देने की जिम्मेदारी बोले आप किसकी, अब बोले ऑफर देने की जिम्मेदारी आपकी। ये समझ में आया? इनविटेशन टू ऑफर जो है वो आपका कभी भी ऑफर नहीं कहलाएगा। अब ये ध्यान से देखिएगा सर, सिंपली हमने क्या कहा कि यहां पे हो सकता है कि आपको जो ये सामने वाला बंदा है, यानी कि ये जो पहले वाला बंदा है, लेट मी सी, हाँ यही है, ठीक है, ये बंदे ने सबसे पहले आपको क्या दिया, इनविटेशन टू ऑफर दिया, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा सर, ये इनवाइटर बोल दीजिए आप इसको, ठीक है, जो कि आपको क्या कर रहा है, इनवाइट कर रहा है, इनवाइट कर रहा है कि आप ऑफर दीजिए, ठीक है। ये बेसिकली कौन है, ये मान लीजिए आपका बी है, ये भी आपका बी है और ये आपका कौन है, ए है। तो कभी कभार ऐसा हो सकता है कि पहले आपको इनविटेशन दिया गया है, उस इनविटेशन के हिसाब से आपने इसी को ही क्या कर दिया, वापस से ऑफर दे दिया, जो कि अपन ने यहां पे दिखा दिया। ये समझ में आया भाई साहब? लेकिन ध्यान दीजिएगा कि जो आपका इनविटेशन होगा इसे बोले आप गलती से भी ऑफर मत समझ लीजिएगा, ऑफर आप दोगे और सामने वाला आपके ऑफर को क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। ये समझ में आया भाई साहब? Is this point clear? चलिए तो फिलहाल के लिए अपन यहीं पे रुकते हैं, मिलते हैं अगले वाले क्लास में जिसमें हम एक्सेप्टेंस के बारे में भी बात करेंगे और कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में भी डिस्कशन जो है वो अपन करेंगे, राइट? डन।